All right hey guys welcome है आपका इस चैनल में और मेरा नाम है Saarvendra. आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और जैसे ही यहाँ 25 के हो जाएँगे पी सी सिक्स की डेट अनाउंस हो जाएँगे सो जल्दी जल्दी आप फॉलो कर सकते हैं और ये मेरा मैनिपुलेशन वर्क है, आप यहाँ आके मुझे फॉलो कर सकते हैं और लाइक कर सकते हैं सारी फ़ोटोज़ या जो भी आपको पसंद आती है। और अगर आपको इनमें से कोई बनाना है तो PNG download करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके हर फोटो का PNG download कर सकते हैं। और फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें PNGs अपडेटेड रहती है latest के latest, और उसमें 5000 से ज़्यादा लोग हैं। सो टेलीग्राम जल्दी से प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और ज्वाइन हो जाए मेरे इस ग्रुप में और एडिटिंग फॉर्म में। और जो आज इस फोटो की एडिटिंग का मैं बताऊंगा आपको कि ये फ़ोटो कैसे आप एडिट कर सकते हैं picsart के अंदर, और ईजिली बताऊंगा बहुत ही जल्दी जल्दी कैसे होगा। सो स्टार्ट करते हैं picsart के tutorial के साथ, और होप आप यार इस tutorial को भी बहुत प्यार देंगे और लाइक करेंगे, सपोर्ट करेंगे। सो जंप करते हैं सीधा picsart के अंदर। यहाँ picsart ओपन कर दिया है। अब फ़ोन को कर देता हूँ मैं रोटेट थोड़ा सा, क्योंकि बिना रोटेट के कुछ फीलिंग नहीं आती picsart के अंदर। सो यहाँ स्टार्ट एडिटिंग, और ये बीजी है जो मैंने क्रिएट कर रखा है, बहुत ही अच्छे से मर्जिंग मर्ज कर रखा है जस्ट दो तीन दो बैकग्राउंड को लेके, और बहुत ही ईजी होता है मर्ज करना, कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं है। जस्ट दो वॉलपेपर को मर्ज कर रखा है और लाइक एक बढ़िया सा वॉलपेपर एक आउटपुट दे रखा है जिससे किसी को कुछ पता ही ना चले कि यार कि बैकग्राउंड में था क्या। सो, सबसे पहले मैं यहाँ अपनी ऐड करता हूँ, या इससे पहले मेरे को एक चीज़ और करनी है कि बैकग्राउंड थोड़ा सा लो करना है, क्योंकि बैकग्राउंड लो नहीं करूँगा तो यार वो फील नहीं आती है इसके अंदर। सो, यहाँ आता हूँ मैं और टूल्स में और एडजस्ट और थोड़ी सी ब्राइटनेस लो कर देता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मुझे कॉन्ट्रास्टी सिचुएशन चाहिए, और कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज़ कर देता हूँ जो मेरे फोरग्राउंड के साथ मैच करेगी, जो मुझे लगता है थोड़ा सा। अगर आपका बैकग्राउंड फोरग्राउंड लाइट है तो आप कुछ और भी कर सकते हैं ट्राई। सो, यहाँ सबसे पहले मैं अपने आप को ऐड करता हूँ। इजी है अपने आप को ऐड करना, कोई आ, मुश्किल नहीं है, और अच्छे से कट करेंगे जितना उतना बेटर रहेगा। सो आप देख सकते हैं मोस्टली जो मेरा पार्ट है वो मेरे से ही कवर हो जा रहा है, सो इसलिए वो मुझे पीछे का ठीक करने की ज़रूरत नहीं पड़ा इतना, ठीक है। सो यहाँ पे इतने पे, और फिर थोड़ा मेरा फेस ज़्यादा ओवर ब्राइट लग रहा है, तो ओवर ब्राइटनेस को कैसे कम करते हैं, यहाँ से आके थोड़ा सा डाउन कर दीजिए और हमेशा कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा लो पे रखिए। अगर आपको जो भी ब्लैक्स होते हैं, जैसे मेरा ज़्यादा ब्लैक है, मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके, ये आप देख सकते हैं, ये वाला ब्लैक और ये वाला ब्लैक, ये वाला ब्लैक और ये वाला ब्लैक अलग है। तो जब तक ये मैच ना हो जाए थोड़ा सा, तब तक इस कॉन्ट्रास्ट को नीचे करें। आप देखें ये और ये थोड़ा थोड़ा सेम लग रहा है, तो थोड़ा और करके इसे बराबर कर सकते हैं हम। तो आप देख सकते हो कि अब फोरग्राउंड और बैकग्राउंड में थोड़ी सी मैचिंग आ गई है। अब सेचुरेशन में आता हूँ, थोड़ा सेचुरेशन कम करता हूँ क्योंकि ज़्यादा ओवर सेचुरेटेड इतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं होता, थोड़ा कम, ठीक है। और यहाँ ये थोड़ा सा ह्यू भी चेंज करूँगा क्योंकि मेरे को टोन थोड़ी सेयान टाइप चाहिए। तो सेयान के लिए थोड़ा सा देखता हूँ मैं कहाँ आता है परफेक्ट फिट। तो यहाँ प्लस छः पे मुझे थोड़ा सही लग रहा है, या दो पे या तीन पे परफेक्ट है ये, ठीक है। सो यहाँ टिक कर देता हूँ और इसे कम्प्लीटली डन कर देता हूँ मैं। उसके बाद ऐड फोटो में आना है और ये चश्मा जो यार हर किसी को <laughs> चाहिए और ये मैंने खुद क्रिएट कर रखा है जस्ट कट आउट करके और ईजिली पुट हो जाए आपकी आईज़ पे, इसलिए मैंने इसे बहुत अच्छे से बनाया है। और ये थोड़ा सा टीडियस है और हल्का सा है कि लगता है, और जैसे ही आप इसको आ, इसका ब्लेंड मोड चेंज करेंगे आप, जिसमें भी अगर चाहे आप स्क्रीन पे काम करते हैं चाहे किसी पे, तो ये परफेक्टली फिट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ से। और परफेक्टली फिट होने के बाद जस्ट हल्का फुल्का जो भी आपको टिल्ट चाहिए आप वो कर सकते हैं, क्योंकि glow पहले से ही इनबिल्ट है। और फिर यहाँ से इरेजर लेना है थोड़ा सा, क्योंकि इसकी आइज़ पे थोड़ा थोड़ा वो है, तो इसे रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ ये परफेक्टली फिट हो गया है अच्छे से, और फिर से टिक कर देता हूँ। उसके बाद मेरे को जाना है ड्रॉ के अंदर। ड्रॉ ड्रॉ से मुझे क्या करना है, यहाँ पे मुझे एक नई लेयर क्रिएट करनी है और ये एम्प्टी लेयर पहले से ही है। यहाँ पे स्क्रीन पे जाना है और यहाँ एक ब्रश लेना है और वो थोड़ा होना चाहिए वाइट कलर का, तो यहाँ से वाइट कलर ले लेता हूँ। और जो भी ब्रश की सेटिंग होगी वो ओपेसिटी बिल्कुल लो होएगी, चार या पाँच के अराउंड पे। और यहाँ पे ना फेस के आइज़ के ऊपर थोड़ा थोड़ा glow, यहाँ पे glow, यहाँ पे glow हल्का हल्का देना है। तो आप देख सकते हैं वो glow कितना फ़र्क डाल रहा है। और उसके बाद यहाँ से ओपेसिटी भी लेयर की थोड़ी सी कम करनी है, तो वो परफेक्ट आई के ऊपर अच्छे से बैठ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऐड फोटो में आना है और फिर जो भी हैंड वाला मैकेनिज्म है ये ऐड करना है। और ये सीधा है, कोई इसमें आपको झोल झपाट नहीं करना, ना ऐड करने के लिए ना कुछ करने के लिए, डायरेक्ट है, ड्रैग एंड ड्रॉप PNGs रहती हैं मेरी, कोई फालतू की नहीं रहती कि आपको कट करना है, ये करना है, वो करना है। सीधा इजी टू वर्क रहता है, क्योंकि हर किसी के लिए यार टाइम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आप ये PNG कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे को कोई इशू नहीं है, जस्ट क्रेडिट दे दीजिएगा और कोई बात नहीं है। सो यहाँ ये सही से हो गया। थोड़ा बहुत जो भी बाहर निकलता है इसमें से पार्ट, तो आप इरेजर पे आके अच्छे से फिर इसे साफ़ कर सकते हो कि वो परफेक्टली अंदर फिट हो जाए उसके, ठीक है। और यहाँ से भी देख सकते हो ये थोड़ा थोड़ा अजीब सा लग रहा है, तो यहाँ से भी फैदर आउट करके निकाल दो इसे।
ठीक है, और टिक करोगे तो ये परफेक्टली फिट हो जाएगा और कहीं गया नहीं है। उसके बाद आना है आपको आ, फिर से जस्ट एक कलर ग्रेडिंग के लिए तो ये तो हो गया, पूरा सेम सीन पूरा फिट हो गया है। अब इसे कर देता हूँ मैं सेव और डायरेक्ट जंप करते हैं लाइट। सो यहाँ लाइट रूम के अंदर आ गए हैं हम और अब मैं बताऊंगा यहाँ आपको लाइट रूम के लिए इसके लिए कैसी कलर ग्रेड करनी है, आपको क्या क्या करना पड़ेगा इसके लिए लाइट रूम की कलर ग्रेड के लिए। और बहुत ही इजी है यार इसकी लाइट रूम की कलर ग्रेड। आपको टेम्परेचर में जाना है और टेम्परेचर अराउंड आपने थोड़ा सा लाइक इस टाइप का रखना है। थोड़ी यार ब्राइटनेस कम हो गई है और वाइब्रेंस अपने अकॉर्डिंग रखना है, टेम्परेचर थोड़ा। फिर मिक्स ब्लू सयान की तरफ शिफ्ट करना है इसे थोड़ा सा। विनिएटिंग डालनी है, विनिएटिंग तो बहुत ज़रूरी है इसमें। डीहेज कर सकते हो लेकिन डीहेज की इतनी ज़रूरत नहीं लग रही है मुझे। और क्वालिटी टेक्सचर ये थोड़े थोड़े इंक्रीज़ करने हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से आपने मिक्स में जाना है अच्छे से, और जो स्किन होता है वो थोड़ा आपने देखना है कि येलोनेस ऑरेंजीनेस आनी चाहिए उसमें थोड़ी सी। रेड पे भी आना है और रेड पे भी ऑरेंज करना है, तो कुछ आपको ऐसे हद तक टोन अचीव हो जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद आपने बैक आना है और बैक में आके यहाँ आपने जस्ट वाइब्रेंस थोड़ी डाउन कर लेनी है अब, क्योंकि हमारा काम हो गया है वो ऑरेंजीनेस वाला। और यहाँ से थोड़ा लिफ्ट नीचे करना है। उसके बाद जो आपका मेन होता है ये एक्सपोजर वाला, इस पे आना है और कॉन्ट्रास्ट ही ज़्यादा रखनी है थोड़ी सी इमेज। हाइलाइट्स आपके अकॉर्डिंग रहेंगी कि आपको ज़्यादा दिखानी है या नहीं दिखानी है, तो थोड़ी सी मैं रखता हूँ, अपने पर्पज़ से बता रहा हूँ। और वाइटनेस ज़्यादा भी नहीं रखता मैं, हमेशा थोड़ी कम ही रखता हूँ। ब्लैक मुझे मोस्टली इफेक्टिव लगते हैं कि आपको स्टैंड आउट करना है या इमेज को या डार्क बनाना है, तो यही होता है एक पैनल। तो यहाँ मैं माइनस टू या माइनस फाइव तक जाता हूँ, तो ये बेटर इमेज क्रिएट करता है। आप देख सकते हैं बिफोर और आफ्टर कितना चेंज आ गया इसमें। सो यहाँ से अब आप इसे सेव कर सकते हो और शेयर करके कहीं भी किसी को, और Instagram पे करना हो चाहे यहाँ, और ये एक्सपोर्ट हो गई है successfully. So thank you guys, आपने मेरे इस tutorial को यहाँ तक देखा, और चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और जो भी आपको फोटो एडिटिंग का tutorial चाहिए होगा और तो ज़रूर कमेंट डाउन करो, मैं कमेंट्स ज़रूर पढ़ूंगा। So thank you guys and peace.